हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका स्वागत है। कहते हैं ना कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा और खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। सही दिशा में और सही समय पर और सही काम करें, परिणाम अवश्य आपके लिए बेहतर होगा। आइए इन्हीं ज्ञान के साथ ये सवाल देखते हैं। वीडियो नंबर थर्टी फोर है और पढ़ेंगे भाग विधि से वर्गमूल। ये नंबर्स जो हैं थोड़े से किच-किच वाले होते हैं, इनका वर्गमूल थोड़ा आसान नहीं होता। इनका वर्गमूल सिर्फ और सिर्फ भाग विधि से किया जा सकता है। इसके पहले भी मैं इसको पढ़ाया हूँ, बट इस सीरीज में भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। इसके पहले मैंने आपको दो का वर्गमूल निकालना बता दिया, शायद ग्यारह का बता दिया, बारह का बता दिया, और भी बहुत से बताया है, पाँच का भी बताया है। तो आज इसी क्रम में मैं तीन का भी निकालूंगा, ठीक है। कैसे निकालूंगा मैं? आ, तीन का मान जो है, रूट वाला मान दशमलव के तीन अंक तक, ठीक है, दशमलव के तीन अंक तक। तो तीन अंक तक ही एग्जैक्ट वैल्यू लगभग हो जाती है, इसलिए तीन अंक तक फाइंड करते हैं। सबसे पहले लाइन खींचते हैं, ऐसे बड़ी वाली लाइन खींचते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, जो भी नंबर्स हमारा है तीन है। देखो तीन अंक तक का मतलब इस तीन से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तीन अंक तक मतलब ये है कि जो तीन का ऐसे वर्गमूल आएगा वो one point seven three two ऐसे समथिंग आता है। क्या आता है? यही आता है सेवन थ्री टू ना। तो ये तीन अंक का ये मतलब है, ठीक है। अगर चार अंक तक बोलेंगे तो हो सकता है यहाँ वन टू फाइव सेवन कुछ भी आ जाए ऐसे बड़ा सा, तो हमें सिर्फ तीन अंक तक निकालना है, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा चौथा अंक, वो अभी बिना निकाले मुझे नहीं पता है, ठीक है। चलो तो तीन अंक तक निकालने का लिए बच्चा क्या करेंगे, ऐसे ऐसे जीरो जीरो के लड्डू बढ़ा बढ़ा के तीन जोड़ा बनाएंगे उसके आगे, ठीक है। क्या करेंगे बाबू, तीन जोड़ा बनाएंगे। मैंने बना लिया। अब चलो क्या करेंगे, अब पहले एक्टिविटी हमें ये करना है कि कोई ऐसा जो है आ, नंबर बताओ जिसका स्क्वायर करने पर तीन आए या तीन से कम आए या उसके बराबर आए, उससे ज़्यादा ना हो। तो देखो अगर दो का स्क्वायर करेंगे तो भाई साहब क्या आएगा, दो का स्क्वायर करने पर चार आ जाएगा, इससे ज़्यादा हो जाएगा। तो हम सिर्फ और सिर्फ वन का स्क्वायर कर सकता हूँ। ऊपर भी वन लिख दो, वन का स्क्वायर वन, इनका गुणा करके यहाँ लिखा जाएगा जो मान आया, ठीक है। इनको घटाएंगे दो आएगा। अब इनको जोड़ लो, एक एक दो। ध्यान रहे जोड़ते समय इधर एक गिनती लिखने की जगह दाहिनी तरफ हमेशा रहनी चाहिए, इधर सटा के मत लिखना, ठीक है। अब ऊपर से एक जोड़ा उतार लो, नीचे जोड़ा उतारे हो दशमलव के बाद वाला, तो यहाँ दशमलव लगा लो। अब देखो दो का भाग बीस में कितनी बार जाएगा, आपको लग रहा होगा दो का भाग तो बीस में दस बार जाता है, नहीं, सही समझ रहे हो आप, बट यहाँ पे टोटल फाइनल सात बार जाएगा। कैसे जाएगा? देखो ऐसे, सात बार का मतलब यही हुआ, ठीक है। सात बार का मतलब ये नहीं कि दो है तो सात बार जाएगा चौदह हो जाएगा, नहीं, सात बार का मतलब यहाँ भी सात, यहाँ भी सात, इनका गुणा करो सात सत्ता उनचास, हाफिल चार, सात दूना चौदह, चार अट्ठारह, ठीक है। मैंने सात डायरेक्ट क्यों लिख दिया? छः रख के भी ट्राई कर सकते थे, आठ रख के भी ट्राई कर सकते थे, क्योंकि मुझे आंसर पता था तो मैं फालतू दो बार काहे को करता, इसके पहले बहुत सारे सवाल मैं कराया हूँ, इसलिए मैंने डायरेक्ट रख दिया, ठीक है। इनका मैंने गुणा करके जो आया यहाँ लिख दिया, इनका घटाया था यहाँ, ठीक है। अब ये फिर घटेगा, ये फिर घटेगा तो ग्यारह आएगा। इनको अब जोड़ेंगे तो सात सात चौदह, हासिल एक और दो एक तीन, ठीक है। अब देखो हमने एक जोड़ा यहाँ उतार लिया था, फिर सात बार भाग गया था, सात ऊपर लिख दिया। अब बच्चा एक जोड़ा फिर से यहाँ उतार लोगे, ठीक है। अब कितनी बार भाग जाएगा? देखो तुम्हें ऑलरेडी बता चुका हूँ सारी चीजें, इसलिए मैं एग्जैक्ट वही मान रख रहा हूँ। अब इसमें तीन बार भाग जाएगा, तो तीन बार यहाँ भी और यहाँ भी गुणा करो, तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, हाफिल एक, तीन त्रिका नौ एक दस। देखो मैं डायरेक्ट जो रख रहा हूँ एग्जैक्ट फिट हो जा रहा है, क्योंकि मुझे इसका आंसर पता है इसलिए। अगर आप कहोगे फिर हम कैसे जानेंगे, तो तुम एक बार ऐसे करना, तीन का भाग ग्यारह में ट्राई करो, तो तीन का भाग ग्यारह में कितनी बार जाएगा? तीन त्रिक का नौ, तीन बार तो जा रहा है, लेकिन हमेशा सही नहीं बैठता। जैसे यहाँ पे तीन का भाग ग्यारह में तीन बार जा रहा है और तीन बार में ये मान भी सही बैठ रहा है, बट कभी कभी अक्सर ये ज़्यादा हो जाता है। तो अगर ज़्यादा हो रहा है ऐसी कंडीशन में तो आप दो बार ले जाओगे, ठीक है। एक बार करोगे तब पता चलेगा। इनको गुणा करके मैंने यहाँ लिख दिया, अब इनको जोड़ना है, जोड़ के लिखो तीन तीन छः चार और तीन, इनको घटाओ, दस में से नौ गया एक, नौ में से दो गया सात, एम एस एक उधार ये इसको मारा था फेंक के भाई साहब, तो इतना आया इकहत्तर। हम्म, अब कितनी बार जाएगा लास्ट में? अब एक जोड़ा और उतारना है साइड से, एक जोड़ा उतार लिया, अब ये सिर्फ दो बार जाएगा। कितनी बार जाएगा बच्चा? दो बार जाएगा। कह रहा था इधर थोड़ा जगह छोड़ के लिखो, इधर ऐसे सकेतम समझिया ना करो, तो अब दो बार जाएगा मतलब ऐसे, ठीक है। दो दूना चार, दो छंग बारह, हाफिल एक, दो चौका आठ एक नौ, दो तिहाई छः, ठीक है। अब ये मैंने आंसर तो पर्याप्त कर दिया, अब इनको नीचे घटा लो या जोड़ लो, कोनो मतलब नहीं है, हमारा आंसर ऊपर तीन अंक तक आ गया। तो भाई साहब मैं इसे यहाँ पर ऐसे लिख सकता हूँ कि अंडर रूट जो थ्री है उसकी वैल्यू जो आ रही है वो one point seven three two, ठीक है। ये एक लगभग में आने वाली वैल्यू है। इसमें किसी को कोई डाउट है, कोई हैरानी परेशानी तो मुझे बता दो।
देखिए, आप लोग कहते हो ना एक एक घंटा दो दो घंटा लाइव करिए, लाइव मैं करता हूँ, बहुत मेहनत लगती है लाइव करने में। तुम्हें लगता है एक घंटा पढ़ाने के लिए मैं दो घंटे लग के यहाँ स्लाइड बनानी पड़ती है, हर बार लिखना पड़ता है हाथ से, और तुम देखते हो वही उतने देर। तो मेरी कोशिश है कि आप पूरा क्लास को देखो मेरे यार, ठीक है। तो आप सभी ये बात समझ लो, पूरा क्लास को देखा करिए, जिससे हमारी मेहनत सफल हो चुके, मतलब सक्सेस हो सके। क्योंकि मैं इतना रात रात को वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, जो वीडियो रिकॉर्ड होता है एक बजकर चार मिनट हो रहा है आज, ठीक है, जिससे आप सुबह देख पाओ। ये वीडियो सीरीज सुबह पाँच बजे आती है, लेकिन कभी-कभी अगर बीच में क्लास का टाइम नहीं मिल पाता और क्लास होने का समय हो जाता है, जो रेगुलर क्लासें हैं, तो उनकी जगह पर भी इनको पब्लिक कर दिया जाता है। सो आप सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन करके रखें। अभी तक लाइक नहीं किया तो कर दें, और हाँ, फ्री क्लास के लिए सब्सक्राइब करके जाना, जिससे आप दोबारा हमें फिर से खोज के पाओ, नहीं दोबारा पाओगे कैसे, है ना। नीचे स्क्रीन पर नंबर भी चल रहा है, ले लेना, ठीक है भैया, थैंक यू।